Study IQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जिसमें हम Common Science के अलग-अलग सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, चाहे physics हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो। आज है थर्सडे और थर्सडे को हम लोग पढ़ते हैं physics. तो physics का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं आज, that is work energy and power. तो आज इसको समझेंगे कि कार्य क्या होता है, ऊर्जा क्या होती है और शक्ति क्या होती है। तो वर्क एनर्जी पावर को आज हम अच्छे से डिफाइन करेंगे। तो आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो वर्क के बारे में रहेगा। इसके अलावा यूपीएससी का, आईएएस का जो है प्रीलिम्स प्लस मेंस का foundation course first time Study IQ live course लेकर आ रहा है। तो इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं। 18,500 अभी ऑफर प्राइस है अगर आप मनीष लाइव का कोड यूज करेंगे। तो ट्वेंटी जून से ये जो है इवनिंग से ये बैच स्टार्ट हो जाएगा, इसको आप अवेल कर सकते हैं। शुरू करते हैं हमारा सेशन। उससे पहले जो लास्ट लेक्चर में कुछ physics के क्वेश्चंस मैंने आपको दिए थे उनको डिस्कस करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन था कि what is the apparent weight of a person when a elevator is accelerating downwards. अगर आप किसी लिफ्ट में बैठे हैं और जब लिफ्ट नीचे की ओर गति कर रही होती है तो व्यक्ति का स्पष्ट भार कितना होगा। तो उसमें जो भी व्यक्ति है वो जब नीचे आ रहा होता है तो उसका वेट क्या होता है। आपने देखा भी होगा लिफ्ट में आप जब ऊपर की तरफ जा रहे होते हैं और नीचे जब लिफ्ट जा रही होती है तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस आता है और आपको थोड़ा सा लाइट फील होगा जब आप नीचे की तरफ जा रहे होते हैं। जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो लिफ्ट भी थोड़ा सा आप पर जो है कॉम्पैक्ट सी होती है, थोड़ी सी हार्ड स्टिफ टाइप की होती है। तो एक क्वेश्चन में पूछा गया है जब लिफ्ट नीचे की ओर गति कर रही हो तो व्यक्ति का स्पष्ट भार कितना होगा, वास्तविक वजन के बराबर, वास्तविक वजन से अधिक या वास्तविक वजन से कम या शून्य। Equal to the actual weight, greater than the actual weight, less than the actual weight या जीरो। अब देखा जाए तो जैसे जैसे आप नीचे जाते हैं तो बेसिकली ग्रेविटी भी नीचे की तरफ लगती है और लिफ्ट भी आपको अलग से एक फोर्स लगा रही है जो आपको आसानी से नीचे लेकर जा रही है, तो उसके कारण आपको हल्का फील होता है। तो इसका आंसर ये होगा कि less than the actual weight हो जाएगा हमारा, वास्तविक वजन से हमारा वजन कम हो जाता है जब लिफ्ट नीचे की ओर जाती है। अगला क्वेश्चन पूछा था Newton's third law of motion applies to which of these forces. Newton का गति का तीसरा नियम इनमें से किस बल पर लागू होता है? ग्रेविटेशनल, मैग्नेटिक, इलेक्ट्रिक या ऑल ऑफ द अबव, गुरुतत्वीय, चुंबकीय, बिजली या ऊपर के सभी। अब यहां पर आप, आप देखें, जैसे हम मैग्नेट की बात कर लें, अगर कोई मैग्नेट है, इस मैग्नेट का ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, इस मैग्नेट का ये साउथ पोल हो जाए तो ये क्या करेगा, ये आकर्षित करेगा, अट्रैक्ट करेगा।
इसके अलावा ये साउथ पोल से इसकी जो line of magnetic line of forces होती हैं ये नॉर्थ टू साउथ जाती हैं। तो बेसिकली ये कोई भी चीज अगर आप देखेंगे इस वर्ल्ड में तो वो क्या करती है, न्यूटन्स का थर्ड लॉ मोस्टली चीजों में फॉलो होता है कि to every action there is an equal and opposite reaction. हर प्रतिक्रिया की क्या होती है, उसके ही समान विपरीत दिशा में उसकी प्रतिक्रिया, कोई भी क्रिया की प्रतिक्रिया होती है। तो चाहे वो ग्रेविटेशन की बात करें उसमें भी प्रतिक्रिया होगी, उसमें भी रिएक्शंस होगा, मैग्नेटिक में भी होगा, इलेक्ट्रिक में भी होगा। तो ऑल ऑफ द अबव इसका सही आंसर होगा। इसके बाद the inability of a body to change the state of rest और मोशन इज नोन एज, किसी पिंड की अपनी विराम अवस्था या गति को बदलने में असमर्थता के रूप में जाना जाता है किस चीज को, फोर्स को, मोमेंटम को, डिस्प्लेसमेंट को या इनर्शिया को। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में न्यूटन्स में सबसे पहले गैलीलियो की बात करी थी और वहां पर हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था किसको, इनर्शिया को। तो इनर्शिया जिसको जड़त्व कहा जाता है, जड़ता कहा जाता है, जो गैलीलियो ने बताया था, उसके हिसाब से कोई भी जो चीज़ है वो अपनी जगह से अपनी स्टेट चेंज नहीं करना चाहती है। तो यही क्वेश्चन में पूछा गया था। तो लास्ट लेक्चर को जरूर देखें जिन लोगों को ये क्वेश्चंस में थोड़ी सी टफ लग रहा है। तो मैंने तीनों लॉ बताए हुए हैं physics में। लास्ट थर्सडे जो सेशन हुआ था उसमें न्यूटन्स के तीनों लॉ को हमने डिस्कस किया हुआ था। फ्राइडे वाला सेशन था, थर्सडे को भी एक सेशन लिया था, उसमें physics में काइनेमेटिक्स की बहुत सारी इक्वेशंस को मैंने डिस्कस किया था। तो physics भी हम धीरे-धीरे फॉरवर्ड आगे बढ़ रहे हैं, तो इसके भी, अ, मैकेनिक्स जब हो जाएगा तो इसके भी हम एमसीक्यू जो है, उम, अप्लाई करेंगे। इसके अलावा भी और भी प्लानिंग्स हैं, तो फर्दर लेक्चर्स में आपको पता चलेंगे कि भाई हम साइंस के लिए और भी क्या प्लान कर रहे हैं। तो जो भी सजेशंस हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। आप लोगों के जो कमेंट्स होते हैं उनको देखते हुए भी हम बहुत सारी चीज़ें चेंज करते हैं। जो भी आपके सजेशंस होते हैं उनको बिल्कुल सुना जाता है। तो ऐसा मत सोचिएगा आप कि, अ, जैसे प्लेलिस्ट वाला भी इशू जो था कई बच्चों का, उसको भी जल्दी से सॉल्व कर दिया जाएगा, उसके लिए भी घबराइए नहीं। लेक्चर्स के नंबर आप लोगों ने कहे थे तो उनको भी हमने डलवाना स्टार्ट कर दिया है। तो हर लेक्चर के ऊपर आपको आजकल लेक्चर्स नंबर भी मिल जाएंगे। और भी जो भी आप लोगों को इश्यूज आ रहे हैं उनको ज़रूर लिखिए, और भी क्या चेंजेस चाहिए, क्या फीडबैक्स हैं, उनको ज़रूर लिखा करिए। और सारे लेक्-, अ, कमेंट्स जो है मैं भी पढ़ता हूँ। तो शुरू करते हैं आज का चैप्टर, जो क्या बात करने वाले हैं, वर्क के बारे में बात करने वाले हैं। तो वर्क देखा जाए तो वर्क एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है physics के अंदर, और physics और आम जीवन में इसके अंदर बहुत सारा डिफरेंस है। तो उसमें क्या डिफरेंस है, और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है वर्क, लेकिन शुरू में आपको कंफ्यूजिंग नहीं लगेगा। मैं आपको जब थोड़ा सा पढ़ा दूंगा उसके बाद थोड़ा कंफ्यूजन होगा और उस कंफ्यूजन को मैं ही दूर करूंगा। तो शुरू करेंगे आज का सेशन, जो हम बात करेंगे किसके बारे में, वर्क के बारे में। तो देखा जाए जो physics है, physics में जब हम बात करते हैं भौतिक विज्ञान में वर्क की बात करते हैं, तो हमारे नॉर्मल वर्ल्ड के जो काम हैं वो physics में काउंट नहीं होते हैं। जैसे कि आप बैठकर घर पर पढ़ रहे हैं, तो मान लिया जाए आप घर पर बैठकर पढ़ रहे हैं तो आप क्या काम कर रहे हैं, तो आपके हिसाब से तो आप बहुत ही जरूरी काम कर रहे हैं और वाकई आप बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं, बट physics के हिसाब से इसको वर्क नहीं कंसीडर किया जाता। physics जो है वो कुछ अलग चीज पे बात करता है। physics में अगर कोई चीज को कहा जा रहा है कि कोई कार्य कर रहा है तो वहां पर दो चीजें आपको चाहिए, एक फोर्स चाहिए, एक आपको डिस्प्लेसमेंट चाहिए।
इन दो चीजों की नीड होती है। किस चीज में? वर्क के अंदर। मतलब वहां पर आपको बल भी चाहिए और बल चलने के साथ साथ विस्थापन भी चाहिए। मान लिया जाए कोई ब्लॉक है, इसका वजन है 100 किलो, इस 100 किलो के चीज पर आपने फोर्स लगाया और फोर्स था 10 न्यूटन का, ये अपनी जगह से एक रत्ती भर भी नहीं हिला। तो physics के हिसाब से आपने इसके ऊपर जो काम किया वो कितना है? जीरो है। आपने कोई भी काम नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि ये कहा जाता है physics में कि work is said to be done. कार्य कब होगा? Work is said to be done when force applied on a body tends to move it और क्रिएट अ डिस्प्लेसमेंट। मतलब सीधी सीधी सी बात है, जब तक आप किसी चीज पर बल लगाएं और बल लगाने के बाद उसमें कोई विस्थापन ना हो, मतलब आप किसी दीवार पर बहुत जो है आप फोर्स लगा रहे हैं लेकिन दीवार हिल ही नहीं रही है, तो क्या फोर्स, अ, जो आपका जो वर्क है वो कुछ होगा? तो work done वहां पर जीरो ही होगा, क्योंकि work done में आपका फोर्स तो चाहिए ही, डिस्प्लेसमेंट भी चाहिए। मतलब उस फोर्स लगाने से आपका ऑब्जेक्ट जो है वो अपनी इनिशियल पोजीशन से चेंज होना चाहिए, वो मूव होना चाहिए, उसके अंदर डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। और अगर डिस्प्लेसमेंट उसका जीरो है तो work done भी जीरो हो जाता है। क्यों हो जाता है? तो देखा जाए तो देखते हैं। तो work done के बारे में अगर हम बात करें तो work done के लिए एक फॉर्मूला अप्लाई होता है। क्या फॉर्मूला अप्लाई होता है? तो फॉर्मूला ऑफ वर्क को देख लेते हैं। अब फॉर्मूला ऑफ वर्क की बात करें कि हर चीज का एक सूत्र होता है, तो कार्य का भी एक सूत्र होगा, और ये सूत्र क्या होता है तो इसको देखिए ध्यान से, फिर एक क्वेश्चन भी इसके बेसिस पे करते हैं। तो देखिए यहां पे लिखा है work is equals to F into D, मतलब कार्य जो है आपका वो क्या है, बल गुणा विस्थापन होता है। मतलब इंग्लिश में बात करें तो work is equals to force into displacement. इस चीज को आप क्या कहते हैं, इसको आप वर्क कहते हैं। तो देखा जाए तो बेसिकली वर्क के अंदर आपका फोर्स भी आ गया, आपका डिस्प्लेसमेंट भी आ गया। तो अगर हम इसमें बात करेंगे तो फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन होती है। फोर्स की यूनिट न्यूटन और डिस्प्लेसमेंट की यूनिट मीटर होती है। तो जो वर्क की यूनिट है, कार्य की यूनिट है, उसको आप क्या बता सकते हैं, न्यूटन मीटर होती है। इस न्यूटन मीटर को ही आप क्या कहते हैं, जूल कहते हैं। तो अगर आपको कहीं जूल लिखा हुआ दिखेगा तो उसका मतलब क्या है, न्यूटन और मीटर को साथ में लिखा जाता है, क्योंकि वर्क के ऊपर जेम्स प्रेस्कॉट जूल ने बहुत रिसर्च किया था। क्या नाम है इनका, जेम्स प्रेस्कॉट जूल्स, इनका बहुत सारा योगदान रहा किस क्षेत्र में, कार्य के क्षेत्र में। तो इसलिए हम जो है न्यूटन मीटर को क्या बुलाते हैं, तो इसको हम जूल बुलाते हैं। तो जो आपका बेसिकली कार्य होता है वो आपका बल गुणा विस्थापन, मतलब फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है। लेकिन यहां पर आपको एक और चीज दिख रही है, दिस इज कॉस थीटा। तो यहां पर आपका साथ में क्या होता है, कॉस थीटा भी होता है, मतलब work is equals to F into D cos theta साथ में लिखा जाता है। एफ मतलब आपका फोर्स, डी मतलब आपका डिस्प्लेसमेंट, जो हमने यहां लिखा हुआ है। फिर आप बोलेंगे सर कि यहां पर एफ इंटू डी में कॉस थीटा क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि मोस्टली केसेस जो होते हैं उसमें हम कॉस थीटा की वैल्यू क्या कंसिडर करते हैं। तो कॉस आपने बचपन में पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा होगा तो उसको भी आज समझ लेंगे। वैसे तो सभी ने पढ़ा हुआ है, भूल गए होंगे तो पढ़ लेंगे, पढ़ा तो सभी ने है। तो आप मुझे इतना तो बता ही सकते हैं कि कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है। कॉस जीरो की वैल्यू आई थिंक इतना तो आपने बचपन में पढ़ा होगा कि साइन जीरो जीरो होता है, वैसे ही कॉस जीरो कितना होता है, तो कॉस जीरो वन होता है। तो जब आप किसी पर हॉरिजॉन्टली जीरो एंगल से जब फोर्स लगा रहे हो, मतलब इस ब्लॉक के ऊपर अगर जीरो एंगल से फोर्स लग रहा है तो वहां पर कॉस जीरो बन जाएगा, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो अगर किसी फॉर्मूले में आपको एफ इंटू डी दिख रहा है या आपकी बुक्स वगैरह में भी कहीं दिख रहा है तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। वहां मानकर चला जा रहा है कि कॉस जीरो जो है, वहां पर जो एंगल है वो जीरो एंगल है, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या हो जाती है, वन हो जाती है। तो अगर इस पे कंफ्यूजन है तो मैंने जैसा बताया कि जब आप वर्क थोड़ा सा पढ़ लेंगे अभी पांच सात मिनट और, तो आपको कंफ्यूजन आना चालू होगा। अभी तो आपको अच्छे से समझ नहीं आ रहा है, लेकिन वो कंफ्यूजन हम आज ही क्लास में दूर करेंगे, तो उस पर हमारा अच्छे से फोकस करना है। तो अभी क्या देखा हमने, वर्क की बात करी कि भाई work is said to be done when a force is applied on a body and it, it create some displacement. मतलब किसी भी चीज को कार्य हम तब कहेंगे, कार्य कब होगा, जब किसी भी वस्तु के ऊपर कोई बल लगाया जाए और उस बल लगाने के कारण उसमें विस्थापन उत्पन्न हो। अगर उसका विस्थापन उत्पन्न हुआ तो कहा जाएगा कि वहां पर कार्य हुआ है, वहां वर्क डन हुआ है। इसके अलावा हमने फॉर्मूले की बात कर ली कि फॉर्मूला क्या है, तो work done is equals to force into displacement into cos theta होता है। अमूमन केस में, मोस्टली केसेस में कॉस हम जीरो लेकर चलते हैं तो इसलिए वो वन होता है। लेकिन जो मैंने कहा इस कॉस के ऊपर बहुत सारी कहानी जुड़ी हुई है जिसको थोड़ी देर में समझेंगे। अब फोर्स क्या है, तो फोर्स आप इतने टाइम से मैकेनिक्स पढ़ रहे हैं, शुरू से ही मैं फोर्स बार-बार बता रहा हूं कि किसी भी चीज में मास होना और एक्सेलरेशन होना, मास इंटू एक्सेलरेशन को आप फोर्स कहते हैं। न्यूटन का सेकंड लॉ में भी मैंने आपको बताया। तो when we kick a football, यहां पर हमने एग्जाम्पल लिया है कि अगर हम किसी फुटबॉल को किक कर रहे हैं, फुटबॉल खेला ही होगा आप लोगों ने, तो फुटबॉल को जब हम किक करते हैं तो we are exerting an external force called F. हम उस बॉल पर, वो बॉल तो रखी रहेगी, कब तक रखी रहेगी, जब तक आप उसको किक ना करो। जब आपने किक किया तो उस पर क्या लगाया, एक बाह्य बल लगाया, एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया, and due to this force the ball moves to a certain distance. और जो बॉल है वो कुछ दूरी तय करेगी और उस दूरी को क्या कहेंगे आप, डिस्प्लेसमेंट कहेंगे।
तो मतलब जो आपकी बॉल थी उस बॉल को आपने किक किया और किक करने के बाद जो बॉल आगे बढ़ी वो किसके कारण बढ़ी, वो आपके फोर्स के कारण बढ़ी। And this disposition of ball from A to B is known as displacement. तो वर्क क्या कहलाएगा इस चीज के ऊपर, जो भी आपने फोर्स लगाया और उस फोर्स लगाने के कारण वो बॉल में कितना मूवमेंट हुआ, तो वो चीज कहलाएगी आपका work done. Work done is equals to force into displacement. तो इतनी बेसिक सी चीज तो सभी समझ रहे होंगे और समझने भी आ रहा होगा। तो देखा जाए तो यहां पर हम बात कर रहे हैं work done की। तो देखिए एक क्वेश्चन है, यहां पर एक एग्जाम्पल है कि a force of 30 newton, a force of 30 newton मतलब बल कितना है, 30 न्यूटन का है, is pushing an object 3 metres in the same direction. एक चीज है जिस पर कोई क्या कर रहा है, फोर्स अप्लाई कर रहा है, और फोर्स अप्लाई करने के कारण ये बॉडी कितना मूव कर जा रही है, 3 मीटर ये मूव कर रही है। तो 3 मीटर मूव करने के बाद व्हाट इसका जो work done है वो कितना होगा। तो work done जो अभी हमने बात करी कि कार्य क्या हो जाएगा, force into displacement, force into displacement हो जाएगा। फोर्स कितना था, तो फोर्स था 30 न्यूटन, बल कितना था 30 न्यूटन, और आपका डिस्प्लेसमेंट कितना था, डिस्प्लेसमेंट है आपका 3 मीटर। तो 30 इंटू 3 कितना हो जाएगा ये, यहां पर 90 न्यूटन मीटर का work done हुआ, या फिर आप सिंपल लैंग्वेज में कह सकते हैं 90 जूल्स का काम हुआ। और जूल्स क्यों दिया गया, तो मैंने आपको बताया प्रेस्क्रिप्ट जूल्स के बारे में। तो देखा जाए तो अगर ये ऑब्जेक्ट वहीं पर रहेगा अगर आप इस पे फोर्स लगा रहे हो, लेकिन फोर्स इतना लगने लगे कि इसके अंदर क्या आ जाए, डिस्प्लेसमेंट आ जाए, तो उस केस में डिस्प्लेसमेंट आने पर, विस्थापन आने पर आप क्या कह देंगे, आप ये कहेंगे कि कार्य हो रहा है, work is said to be done. Work done होने की कंडीशन प्रीडिफाइंड है, उसके लिए आपको डिस्प्लेसमेंट होना बहुत जरूरी है, जो भी आप फोर्स उसके ऊपर अप्लाई करते हैं। तो यहां तक कुछ चीजें आपके क्लियर हुई होंगी। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और इस चीज पर जो कंफ्यूजन है पहले उस कंफ्यूजन को तो समझें कि ये क्या है। तो इतनी बात तो आपने समझ ली यहां तक। अब देखिए थोड़े से मुद्दे की और बात। अब बात करें तो work done क्या है, मतलब work done को आप एक स्केलर क्वांटिटी बोलें या इसको वेक्टर क्वांटिटी बोलें, मतलब इसको एक अदिश राशि बोला जाए या इसको सदिश राशि बोला जाए। तो आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि सर वर्क में तो क्या आता है, फोर्स आता है, फोर्स के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट आता है, अब जब फोर्स को देखा जाए तो फोर्स खुद क्या है, फोर्स खुद एक वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब फोर्स भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। और वेक्टर क्वांटिटी मैं ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ा चुका हूं स्केलर और वेक्टर क्या होते हैं, तो जिनको याद नहीं हो फिर से याद दिला देता हूं। स्केलर वो है जिनको सिर्फ किसकी जरूरत हो, मैग्नीट्यूड की, मतलब अदिश राशियां वो हो गई जिनको सिर्फ आवश्यकता किसकी हो, परिमाण की। और परिमाण क्या होता है, मैग्नीट्यूड क्या होता है, तो जैसे कि हम बोल दें टेन न्यूटन, तो टेन न्यूटन क्या हो गया, सिर्फ परिमाण हो गया, या ट्वेंटी केजी क्या हो गया, परिमाण हो गया, मैग्नीट्यूड हो गया। किसी भी चीज की वैल्यू और उसकी यूनिट, उसको क्या कह दिया जाता है, परिमाण कह दिया जाता है। लेकिन हमने फोर्स की बात करी थी कि भाई फोर्स में आपको बल तभी बताया जा पाएगा कि भाई किस डायरेक्शन में लगाना है, इसको इस तरफ से फोर्स लगाया जाए या ऑपोजिट डायरेक्शन से फोर्स लगाया जाए या ऊपर से लगाया जाए या नीचे से लगाया जाए। तो जहां पर आपका वेक्टर क्वांटिटी आ जाती है, जिसका मतलब सदिश राशि आ जाती है, तो सदिश में आप लोग पढ़ ही चुके हैं कि सदिश में क्या चाहिए होता है, फोर्स भी चाहिए होता है। सदिश के अंदर देखिए जो सदिश राशि होती है उसको क्या चाहिए होता है, मतलब वेक्टर क्वांटिटी को क्या चाहिए होता है, तो वेक्टर क्वांटिटी में आपका मैग्नीट्यूड भी चाहिए और डायरेक्शन भी चाहिए। हिंदी में कहा जाए तो परिमाण भी चाहिए और दिशा भी चाहिए, जिसमें दोनों चीजें हों कि कोई भी चीज, जैसे हमने फोर्स पर बात करी कि भाई फोर्स जो है वो आपका दस न्यूटन का लग रहा है, किस डायरेक्शन में, तो ईस्ट डायरेक्शन में, तो यहां पर ये जाकर कंप्लीट हो जाती है, क्योंकि आप किसी भी चीज पर बल लगा रहे हो तो कहां लगाना है ये जरूरी हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करें जैसे टाइम की, तो टाइम किसी भी जगह पर आप नॉर्थ की तरफ देखें तो भी वही टाइम होगा, साउथ की तरफ देखें तो भी वही टाइम होगा। तो जितनी भी क्वांटिटीज स्केलर क्वांटिटी होती हैं, उन स्केलर क्वांटिटीज को मतलब आपका अदिश राशियों को किसकी आवश्यकता नहीं होती, उनको दिशा की आवश्यकता नहीं होती, उनको सिर्फ परिमाण की आवश्यकता होती है। तो देखा जाए तो जो हमारी शुरू में ही बात हो रही थी कि भाई वर्क का फॉर्मूला क्या है, फोर्स है इनटू डिस्प्लेसमेंट है, और यहां पर एक वन भी होता है जो हमें दिख नहीं रहा है, उस वन का मतलब क्या है, कॉस जीरो की भी तो बात होती है, या सिंपल शब्दों में कह सकते हैं एफ डी कॉस थीटा भी तो लिख सकते हैं। तो कॉस थीटा तो यूनिटलेस चीज हो गई, कॉस कोई यूनिट वाली चीज थोड़ी है, डायमेंशन लेस है, यूनिटलेस है। यहां पर बात होगी एफ की और डी की, या तो बल की होगी या तो विस्थापन की होगी। तो अगर देखा जाए इस चीज में तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो फोर्स भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, और डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर क्वांटिटी है, जो अभी तक आपने पिछली क्लासेस में बार बार यही तो समझा था कि फोर्स कैसे है, डिस्प्लेसमेंट जैसे मिनिमम डिस्टेंस की बात करी थी, न्यूनतम दूरी की बात करी थी, तो मैंने वहां पर बार बार आपको बताया था। तो आपको लगेगा कि सर वर्क भी फिर क्या हो जाएगा, वेक्टर क्वांटिटी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ फोर्स भी वेक्टर है और डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर है। तो हम क्या वर्क को वेक्टर लिखेंगे? तो नहीं लिखेंगे, इसको लिखा जाएगा स्केलर क्वांटिटी। वर्क हमारा क्या है, एक आपका अदिश राशि है। तो ये अदिश राशि जो है, यहां से कंफ्यूजन चालू हो जाएगा। आपको लगेगा कि भाई दोनों ही चीजें तो क्या है, फोर्स भी डिस्प्लेसमेंट भी, जब वेक्टर क्वांटिटी है तो वर्क को भी होना चाहिए वेक्टर क्वांटिटी या एक आपकी सदिश राशि, लेकिन ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? तो इसका नहीं होने के पीछे कुछ रीजंस है, उनको थोड़ा सा समझते हैं। जैसा मैंने बताया था कि शुरू में कंफ्यूजन नहीं होगा, लेकिन पढ़ने के बाद थोड़ा कंफ्यूजन होगा, तो उस कंफ्यूजन को सबसे पहले दूर करते हैं। तो देखा जाए तो यहां पर एक बहुत बड़ा रोल है एफ डी कॉस थीटा का। तो ये जो वर्क के अंदर W is equals to F D cos theta आ रहा है, इसको बहुत ध्यान से समझना है। ये जो कोसाइन है पूरा, इसको कोसाइन कहा जाता है। जैसे आप साइन को लिखते ऐसे हैं, लेकिन उसका नाम पूरा साइन होता है। टेन को टेंजेंट कहा जाता है। तो थोड़ा सा इनको समझ लीजिए। वैसे तो आपने ये बचपन में पढ़ा ही हुआ है ट्रिग्नोमेट्री में, लेकिन थोड़ा सा मैं ट्रिग्नोमेट्री यहाँ टच कर रहा हूँ। और ट्रिग्नोमेट्री बहुत बेसिक सी बात करेंगे हम, बहुत ज़्यादा टफ वाली बात नहीं है। तो आपने साइन पढ़ा हुआ है, कॉस पढ़ा हुआ है, तो इतना ही से आपका काम हो जाएगा। तो देखा जाए तो आप देखेंगे यहां पर मैं साइन का एक ग्राफ बना देता हूं। तो साइन थीटा का अगर आप ग्राफ देखेंगे तो कुछ इस तरह से बनता है। इसमें जीरो डिग्री पर साइन जीरो होता है, ये जो होता है ये आपका 90 डिग्री होता है, ये आपका 180 डिग्री होता है, ये आपका 270 डिग्री होता है और ये होती है 360 डिग्री। तो यहां पर हम बात करें तो साइन की वैल्यू जो है जीरो पर, 90 पर, 180 पर, 270 पर और 360 पर, ये निकाल लेते हैं हम। तो देखा जाए तो ये ग्राफ कैसे बढ़ रहा है, धीरे धीरे ऊपर बढ़ रहा है, लेकिन यहां पर जीरो पे कितना है, जीरो, तो साइन जीरो की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो ही होती है। इसके अलावा साइन 90 पर ये कितना हो जाता है, वन हो जाता है, तो साइन 90 पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है वन। साइन 180 पर ये वापस जीरो होता है। 270 पर देखेंगे तो यहां पर माइनस वन होती है। साइन और कॉस ऐसे फंक्शंस हैं जिनकी मैक्सिमम वैल्यू वन और मिनिमम वैल्यू माइनस वन होती है। साइन कभी भी एक से ज्यादा वैल्यू नहीं देगा और माइनस वन से कम वैल्यू नहीं देगा। तो यहां पर 270 पर इसकी वैल्यू कैसी हो जाती है, माइनस वन। इसके अलावा 360 पे पहुंचने पर ये वापस से जीरो हो जाता है। तो ये जो है अगर आपने पढ़ा है, वैसे तो पढ़ा ही है आप लोगों ने, भूल भी गए हैं तो याद हो गया होगा आपको कि भाई साइन की वैल्यू अलग अलग कोऑर्डिनेट्स पे कितनी होती है। तो अगर ऐसे नहीं आ रहा है तो ये जो ग्राफ है आपने देखा ही हुआ है, ये ग्राफ भी पढ़ते हैं हम छोटी क्लासेस में, तो साइन का हमेशा ग्राफ इस तरीके से चलता है। तो साइन का जो ग्राफ है इसको ध्यान से रखना है क्योंकि ये अभी काम आने वाला है। तो यहां पर आपको वैल्यू पता चल गई। ऐसे ही क्या हम कॉस की वैल्यू भी निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल निकाली जा सकती है। तो कॉस की वैल्यू भी निकाल लेते हैं। तो कॉस के इन एंगल्स के ऊपर हम बात करेंगे कि भाई 180 डिग्री पे क्या, 270 डिग्री पे क्या, 370। तो यहाँ पर ये सारे एंगल्स पर हम बात करते हैं। उससे पहले हम एक काम करते हैं, हम कॉस का भी ग्राफ बना लेते हैं। तो कॉस का अगर आप ग्राफ देखेंगे तो कॉस का ग्राफ जो होता है वो कैसा होता है, कुछ यूं होता है। ये कॉस का ग्राफ है। तो कॉस के ग्राफ में क्या चलता है, this is zero degree, this is 90 degree, this is 180 degree, this is 270 degree और ये होता है 360 डिग्री। अब देखा जाए तो 0 डिग्री पर ये क्या है, 1 है, 90 डिग्री पर ये 0 है, 180 डिग्री पर ये माइनस वन है, 270 पर 0 है और 370 पर 1 हो जाती है। तो यहां पर हम इसकी वैल्यू लिख सकते हैं कि कॉस 0 की वैल्यू क्या होती है, कॉस 0 की वैल्यू होती है 1। फिर कॉस 90 पर आने पर क्या वैल्यू हो रही है, 0। फिर कॉस 180 पर क्या हो रही है, माइनस वन। इसके अलावा आपका कॉस 270 पर क्या वैल्यू है, 0, और कॉस 360 पर क्या वैल्यू हो जाती है, 1 हो जाती है। तो ये वैल्यूज आपको पता चल रही हैं। और आपने ये भी पढ़ा हुआ है कि sine theta upon cos theta is equals to tan theta. तो अगर आपको टेन की वैल्यू निकालनी हो किसी पर भी तो साइन 0 अपॉन कॉस 0 लगा दीजिए, तो उससे टेन जीरो की वैल्यू आ जाएगी। तो ये सारी वैल्यू डिवाइड करने पर आपको टेन की भी वैल्यू आ जाती है। तो ग्राफ उन्हीं से बनता है। लेकिन ये ग्राफ अभी बहुत काम आएंगे आपको। कुछ मैं ऐसी चीज़ बताने वाला हूं जिससे आपको आसानी से ये चीज़ समझ में आ जाए। ये चीज़ आप लोगों ने पहली छोटी क्लासेस में पढ़ा हुआ है, तो बस रिवाइज कराया मैंने। अब देखिए हम वर्क से इसको क्यों कोरिलेट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कॉस आ रहा है। कॉस कैसा फंक्शन है, क्यों ऐसा फंक्शन बिहेव करता है, उसकी बात समझते हैं। उससे पहले कुछ और चीजें देखते हैं। देखिए अगर कहीं पर लिखा हुआ है साइन 0 तो आप उसकी वैल्यू क्या लिख देते हैं। अभी आपने देखा कि साइन 0 की वैल्यू तो हम क्या लिख देंगे, 0 लिख देंगे। यहीं पर अगर कॉस 0 आ जाएगा तो आप लिख सकते हैं 1, क्योंकि आपका यहां पर वैल्यू कितनी है, 1 है। तो ये जो है आपका थीटा पे बहुत सारी वैल्यू डिपेंड करती है। अब मान लिया जाए अगर आपको यहां पर दिया है sine minus theta, sine minus theta, तो आप लोगों ने पढ़ा है बचपन में, इसको क्या लिख देते हैं, माइनस साइन थीटा।
क्या लिख दिया जाता है इसको? माइनस साइन थीटा लिख दिया जाता है। लेकिन अगर यहाँ कॉस लिखा है और कॉस माइनस थीटा की बात करें तो कॉस माइनस थीटा को आप क्या लिखते हैं? लिखते हैं कॉस थीटा। ये जो है ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है, मैं कुछ नया नहीं बता रहा हूं, बार बार मैं बोलूंगा इस चीज को, बट ये आपने छोटी क्लासेस में नहीं भूल चुके हैं तो याद कर लीजिए। साइन माइनस थीटा को माइनस साइन थीटा लिखते थे और कॉस माइनस थीटा को कॉस थीटा लिखते थे। क्यों लिखते थे इसको बहुत अच्छे से समझिए। देखा जाए तो आपको बचपन में एक इस तरह का ग्राफ दिखाया गया था और इसमें बताया जाता था कि भाई कहां पर कौन से कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होते हैं, कौन से नेगेटिव होते हैं। तो बचपन में आपने सुना होगा ऑल स्टूडेंट्स टेक कॉफी। एक छोटी सी ट्रिक बताई जाती है आपको ऑल स्टूडेंट टेक कॉफी की। ऑल स्टूडेंट टेक कॉफी में ये होता है कि दिस इज जीरो डिग्री, ये होता है आपका 90 डिग्री, ये होता है आपका 180 डिग्री, ये होता है आपका 270 डिग्री और ये होता है आपका 360 डिग्री। यही होता है। तो इसमें बताया जाता है कि जितने भी कोऑर्डिनेट्स हैं आपके, ऑल का मतलब सारे कोऑर्डिनेट्स, सारे कोऑर्डिनेट्स का मतलब साइन, कोसाइन, टेंजेंट, कोटेंजेंट, कोसीकेंट और सीकेंट, ये सब पढ़े हुए हैं आपने। इनको ही शॉर्ट फॉर्म में आप लिखते हैं sine, cos, tan, cot, cosec और सेक, ये सब पढ़ा हुआ है आपने। तो ये छह के छह कोऑर्डिनेट्स जीरो से 90 के अंदर क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। पॉजिटिव होने का मतलब कि इनकी वैल्यू नेगेटिव नहीं होती है। जैसे कि यहां पर ऑल का मतलब साइन भी यहां पॉजिटिव होगा, कोसाइन भी यहां पॉजिटिव होगा, टेन भी यहां पॉजिटिव होगा, कॉट भी पॉजिटिव होगा। सारे के सारे कोऑर्डिनेट्स इस सेक्शन में जीरो से लेकर 90 में कैसे होंगे? पॉजिटिव होंगे। जैसा देखा जाए इस जगह पर देखिए, जीरो से 90 में कहीं पर भी आपको वैल्यू नेगेटिव दिख रही है? नहीं दिख रही है। इसमें भी देखा जाए जीरो से 90 में ये पूरा का पूरा जो है पॉजिटिव है, तो ये पूरा पॉजिटिव, यहां पर भी पूरा पॉजिटिव, यहां पर भी पूरा पॉजिटिव, लेकिन यहां पर नेगेटिव है, यहां पर नेगेटिव है। ये 90 के बाद देखेंगे तो 90 के बाद नेगेटिव है और 270 के बाद पॉजिटिव है। तो ये बेसिकली जितनी भी वैल्यूज आप देख रहे हैं ये हम ऑलरेडी इससे बताते हैं। अब 0 से 90 में सारे पॉजिटिव, लेकिन 90 से 180 में कौन-कौन पॉजिटिव है? तो यहां पर बताया गया था आपको कि साइन और कॉसेक ये पॉजिटिव होते हैं। इसके अलावा 180 से 270 के बीच में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं। इसके अलावा यहां पर कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। ये आपने पढ़ा हुआ है। अब देखा जाए तो आप बोलेंगे सर 90 से 180 में साइन पॉजिटिव है, ये कैसे माने? तो देख ही लीजिए 90 से 180 में यहां पर साइन की वैल्यू कैसी है? पॉजिटिव ही है, और 180 के बाद वो नेगेटिव होना चालू हो रहा है। तो 180 के बाद अगर आप देखेंगे तो 180 से 270 में तो 10 पॉजिटिव और 270 से 360 में कॉस पॉजिटिव। यहाँ तो सारी की सारी चीजें क्या है, यहाँ पर सारी की सारी चीजें जो है आपकी क्या हो गई, यहाँ पर नेगेटिव हो गई। तो साइन जो है इसमें पॉजिटिव और इसमें पॉजिटिव। और दूसरा जो हमने देखा था कॉस की वैल्यू, तो कॉस को भी देख लीजिए। कॉस में अगर देखा जाए तो कॉस में क्या है आपका 0 से 90 में ये पॉजिटिव है, 90 के बाद नेगेटिव, 90 से 180 में नेगेटिव और 180 से 270 में नेगेटिव, और 270 के बाद वापस पॉजिटिव हो रही है। तो इस ग्राफ में देखिए यहां पर कॉस पॉजिटिव, यहां पर कॉस नेगेटिव, इस पूरे में कॉस नेगेटिव, और यहां से लेकर यहां तक में कॉस फिर पॉजिटिव हो रहा है। तो यहां पर आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि कॉस पॉजिटिव है। अब ये देखिए, इससे थोड़ा सा कोरिलेट करते हैं हम, cos minus theta is equals to cos theta क्यों लिखा जाता है, इस चीज को समझना है। अब इस चीज को आप ऐसे समझ सकते हैं कि आपने बचपन में पढ़ा था कि sine 90 minus theta, sine 90 minus theta क्या होता है। तो साइन 90 माइनस थीटा का मतलब आपने पढ़ा था कि जब भी 90 आता है या 270 आता है तो क्या करते हैं हम, साइन को बदल देते हैं, साइन को बदला जाता है। तो याद रखेंगे 90 और 270 क्या कर देता है, चेंज कर देता है। 90 और 270 चेंज करता है। इसके अलावा 180, 360 और 0 यहां होता है नो चेंज। अब आप यहां फिर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये क्या नई चीज आ गई। तो याद करिए, आप क्या बचपन में नहीं लिखते थे sine 90 minus theta is equals to cos theta, या cos 90 minus theta is equals to sine theta. ये आपने लिखा था, कई बार लिखा था। तो वो वही चीज मैं बता रहा हूं कि क्या होता है जब आप इस जगह पर 90 यूज करते हैं तो 90 के बाद देखते हैं माइनस को, तो 90 माइनस थीटा का मतलब है कि 90 से कम ही एंगल होगा। अगर 90 में या 20 है तो साइन 70 आएगा, या फिर आपका साइन यहां पर 90 है, यहां पर थीटा है, तो ये जो है माइनस साइन हमेशा आपको क्या देता है, पॉजिटिव वैल्यू देता है। यहां पर आपको पॉजिटिव मिल रहा है, यहां पर आपको पॉजिटिव मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि कॉस 90 माइनस थीटा हो रहा है। 90 से अगर कोई वैल्यू कम होगी तो क्या होगा, सबसे पहले 90 और 270 में चेंज हो जाएगा। तो यहां पर साइन बदल गया किसमें, कॉस में, यहां पर कॉस बदल गया किसमें, साइन में। तो ये किसमें होगा, 90 और 270 में। जब भी 90 और 270 आएगा तो वो कोऑर्डिनेट को चेंज कर देगा, साइन बन जाएगा कॉस, कॉस बन जाएगा साइन, टेन बन जाएगा कॉट, कॉट बन जाएगा टेन, सेक बन जाएगा कोसेक, कोसेक बन जाएगा सेक। ये बचपन से पढ़ा हुआ है आपने। कब होगा, 90 और 270 पे होगा, लेकिन 180, 360 और 0 पर नहीं होता है। दूसरा जो यहां प्लस आएगा या माइनस आएगा ये किस बेसिस पर होता है, तो इस साइन के बेसिस पे होता है। अगर ये साइन माइनस थीटा है, जैसे यहां पर एक बार और देख लेते हैं कि ये तो आपको पता है कि साइन 0 से 90 की वैल्यू है, तो 0 से 90 में आप देख रहे हैं कि साइन धीरे धीरे बढ़ रहा है, जीरो से नाइन्टी में बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो आपने बचपन में ही और भी चीज़ें पढ़ी थी, जैसे कि आपको पढ़ाया गया था कि साइन जीरो की वैल्यू कितनी है, जीरो है। साइन थर्टी की वैल्यू कितनी है, तो वन बाई टू है। साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी है, तो वन बाई रूट टू है। और साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी है, तो रूट थ्री बाई टू है। ये आप लोगों ने बचपन में पढ़ा हुआ है। तो अगर वन बाई टू की बात करें तो वन बाई टू की वैल्यू कितनी होती है, पॉइंट फाइव होती है, point five. One by root two की वैल्यू कितनी होती है, तो रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर। तो ये होता है आपका पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन, मतलब ये होता है पॉइंट फाइव, ये होता है पॉइंट सेवन, और रूट थ्री का मतलब होता है one point seven three two. One point seven three two का जब टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा पॉइंट एट। कितना आ जाएगा, पॉइंट एट। तो देखिए जीरो से बढ़ रही है, जीरो से थर्टी, थर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से सिक्सटी, और सिक्सटी के बाद जब नाइन्टी आएगा तो नाइन्टी की वैल्यू कितनी लिखी है हमने, वन लिखी है। तो जीरो के बाद वन कैसे हुआ है, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते हुआ है, जीरो से पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन से पॉइंट एट और पॉइंट एट से वन। तो ये आपका बढ़ता हुआ ग्राफ है। लेकिन अगर कॉस का देखें तो घटता हुआ है। कॉस में क्या होता है, तो कॉस की वैल्यू होती है कॉस जीरो की वैल्यू वन, फिर कॉस थर्टी की वैल्यू होती है root three by two, cos forty five की वैल्यू होती है वन बाय रूट टू, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है आपका कॉस सिक्सटी कितना हो जाता है, तो कॉस सिक्सटी होता है वन बाय टू, और कॉस नाइन्टी हो जाता है जीरो। तो इसकी वैल्यू पहले वन थी, फिर पॉइंट एट हुई, पॉइंट एट के बाद पॉइंट सेवन हुई, पॉइंट सेवन के बाद ये जो है पॉइंट फाइव हुई, और पॉइंट फाइव के बाद जीरो हो गई। तो ऐसे ये धीरे धीरे कम हो रही है और धीरे धीरे ये बढ़ रही है। तो देखा जाए तो आप यहाँ पर जो मैंने आपको बताया है कि ये क्या होता है, ये आपने ये फॉर्मूला देखा कि sine ninety minus theta is equals to cos theta. तो अगर हम यहां पर बात कर दें कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा अगर कॉस थीटा होता है तो यहां पर थीटा की वैल्यू मान लेते हैं थर्टी डिग्री है। तो ये आपको प्रूफ मैं यहां करके बता रहा हूं कि कैसे सही होता था। अगर यहां थर्टी डिग्री ले लिया जाए, थीटा की वैल्यू कितनी है, थर्टी डिग्री। तो अगर ये थर्टी डिग्री होगा तो क्या होगा, साइन नाइन्टी माइनस थर्टी कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। तो साइन सिक्सटी हो जाना चाहिए, और साइन सिक्सटी की वैल्यू अभी आपको मैंने बताई कितनी हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू हो जाएगी। तो साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू होगी। अब यहां पर हमने बात करी थी साइन नाइन्टी माइनस थीटा को हम लिखते क्या हैं, कॉस थीटा लिखते हैं। तो मतलब साइन नाइन्टी माइनस थर्टी, थीटा अगर थर्टी होगा तो ये क्या हो जाएगा, कॉस थर्टी हो जाएगा। अब कॉस थर्टी की वैल्यू देखिए, तो कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी लिखी है, रूट थ्री बाई टू। तो ये जो एक्सप्रेशन है रूट थ्री बाई टू ये बिल्कुल सही है।
तो ये आपको समझना है, ये आपने पढ़ा हुआ है, बस मैंने यहाँ प्रूफ करके बताया आपको कि 90 और 270 में हमेशा क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट्स बदल जाते हैं। साइन कॉस बन जाता है, कॉस साइन बन जाता है, टेन कॉट बन जाता है, कॉट टेन बन जाता है, कोसेक सेक बन जाता है, सेक कोसेक बन जाता है। अब बात हो रही है हमारी यहां पर, इसको बहुत ध्यान से देखिए, हम लोग वर्क पर आ ही रहे हैं। ये दो बस पांच मिनट का कॉन्सेप्ट है, इसको आपने सीख लिया तो आप वर्क को हमेशा बता सकते हैं क्यों वो आपका स्केलर क्वांटिटी होता है, वेक्टर क्यों नहीं होता है, इसलिए हमने इतनी बात करी है। अब देखिए यहां पर होता क्या है कि अगर हम यहां पर कॉस की बात करें तो कॉस, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, cos 360 minus theta, cos 360 minus theta क्या लिखा जा सकता है? तो आप सभी बोलेंगे सर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे बताइए क्या 180, 360, 0 पर एंगल यहां पर चेंज होता है क्या कोऑर्डिनेट्स? तो यहां पर लिखा है नो चेंज। तो अगर 360 माइनस थीटा नो चेंज को बता रहा है, 360 नो चेंज को बता रहा है, तो यहां पर भी आगे क्या आएगा? तो यहां पर आएगा कॉस थीटा। जैसे यहां पर आपने देखा कि साइन 90 था तो साइन 90 चेंज होकर क्या बन गया, कॉस थीटा बन गया। क्यों बना? क्योंकि 90 था। लेकिन अब यहां पे हम लगा रहे हैं कॉस 360 माइनस थीटा, तो इसको आपने क्या लिख दिया, कॉस थीटा लिख दिया। अब यहां पर आगे प्लस और माइनस साइन को भी चेक किया जाता है, तो वो भी चेक कर लेते हैं। क्या ये 360 है? बिल्कुल है। इस 360 से माइनस थीटा का मतलब ये आपका चला गया फोर्थ क्वाड्रेंट में, मतलब 360 माइनस, अगर ये 10 भी होगा तो बनेगा कितना, 350, तो 270 और 360 इसी कोऑर्डिनेट में आएगा। तो क्या इसमें कॉस पॉजिटिव है? तो बिल्कुल पॉजिटिव है। तो इसको इसलिए हम क्या लिख देंगे, cos 360 minus theta is equals to cos theta. Cos 360 minus theta is equals to हो जाएगा कॉस थीटा। यहां पर प्लस का साइन आएगा, लेकिन अगर कोई यहां पर साइन लगा दे तो sine 360 minus theta is equals to क्या होगा, 360 है तो साइन तो चेंज नहीं होगा, क्योंकि यहां पर 180 और 360 में साइन चेंज नहीं होता है, तो साइन तो चेंज नहीं होगा, यहाँ साइन थीटा आएगा, लेकिन आगे प्लस या माइनस आएगा, उसको चेक करेंगे क्या 360 से कम में साइन यहाँ पॉजिटिव है, तो नहीं है, क्योंकि साइन तो 360 से कम में कैसा हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, लेकिन आपका कॉस 360 में क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहां पर जो है ये बोला जाएगा, यहां आएगा माइनस साइन थीटा। ये बात समझ में आ रही होगी, ये क्या हो जाएगा, 360 minus theta is equals to minus sine theta. अब ये माइनस थीटा क्यों आ रहा है, क्योंकि देखा जाए तो देखिए ये इस कोऑर्डिनेट में साइन पॉजिटिव नहीं होगा। अब मुझे बताइए क्या यहाँ जीरो लिखा है, यहाँ 360 लिखा है, तो ये दोनों को एक ही मानते होंगे। तो क्या हम इस 360 की, की जगह, इस 360 की जगह जीरो लिख सकते हैं? तो आप बोलेंगे लिख सकते हैं। तो अगर मैंने यहां पर 360 की जगह जीरो लिख दिया तो क्या ये ऐसा नहीं दिखेगा साइन माइनस थीटा, क्योंकि जीरो में माइनस थीटा करेंगे तो जीरो का तो कोई मतलब ही नहीं, तो zero minus theta is equals to minus sine theta. लेकिन अगर हम यहां पर जीरो माइनस थीटा कर रहे हैं तो कैसा आ रहा है, प्लस कॉस थीटा आ रहा है, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है।
ये बात समझ में आई आपको? तो आप सोच रहे होंगे सर इस बात से क्या मतलब निकलता है कि cos minus theta is equals to cos theta. इससे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज निकलती है जो आपने बचपन में पढ़ी हुई है, ऑड और इवन। ऑड और इवन जो होते हैं वो कुछ फंक्शंस होते हैं। इनको देखिए, यहां पर हम बात करें तो यहां पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए हमने बात करी कि भाई कॉस जो है, कॉस माइनस थीटा की वैल्यू क्या हो रही है, कॉस थीटा हो रही है। इतना तो आप अभी तक समझ रहे होंगे कि ये क्यों हो गया है, क्योंकि यहां पे मैंने बताया कि भाई फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहां पर एक चीज आती है कि भाई कॉस कैसा फंक्शन है, इवन फंक्शन है। इवन फंक्शन का मतलब क्या होता है, जैसे आपने दो चीज सुनी हुई है, एक चीज ऑड होती है, एक चीज इवन होती है, एक सम संख्या एक विषम संख्या होती है। तो सम संख्या इवन फंक्शन का मतलब क्या होता है, इवन फंक्शन जैसे कि वन है तो this is even, one sorry one हो गया तो आपका ये ऑड हो गया, वन ऑड हो गया, टू क्या हो गया, इवन हो गया। ऐसे ये फंक-, ये नंबर है। अब फंक्शन क्या होता है तो इसको ध्यान से समझिए। अगर हम बात कर रहे हैं माइनस वन की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन ही होती है, लेकिन माइनस वन का स्क्वायर कर दें तो क्या हो जाएगा, ये प्लस वन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आपने स्क्वायर कर दिया और स्क्वायर क्या होता है, एक इवन होता है। स्क्वायर करना किसी चीज का इवन फंक्शन कहलाता है। तो ये जो है हमेशा नेगेटिव को क्या कर देता है, पॉजिटिव कर देता है। ये नेगेटिव को हमेशा क्या कर देगा, पॉजिटिव कर देगा। तो इसलिए कॉस माइनस थीटा ये इसको क्या कर रहा है, पॉजिटिव कर रहा है। तो ये एक इवन फंक्शन है। तो देखा जाए तो यहां पर जो हमने फॉर्मूला पढ़ा कि work equals to F D cos theta, इसमें कॉस कर क्या रहा है, तो कॉस यहां पर एक इवन का काम कर रहा है और ये इवन फंक्शन इस पूरी चीज को, इसमें ये भी वेक्टर है, ये भी वेक्टर है, लेकिन इस कॉस थीटा के आने से ये पूरा फंक्शन बदलकर किसमें चेंज हो जाता है, एक स्केलर क्वांटिटी में, एक आपकी अदिश राशि में। देखा जाए तो इसके लिए मैं और भी आपको एक बताता हूं जिससे आप किसी भी फंक्शन को इवन या ऑड पहचान सकते हैं। देखा जाए तो अभी मैंने आपको ग्राफ बताया था, ये ग्राफ ध्यान से देखिए। तो इस ग्राफ में बताया जाता है कि मान लिया जाए ये जीरो है, ये आपका इस तरह का ग्राफ है, लेकिन इसको अगर हम पीछे करेंगे तो ये इस तरह का ग्राफ मिलेगा। मतलब ये हो गया आपका जीरो डिग्री, ये हो गया आपका 90 डिग्री, ये हो गया 180 डिग्री। घबराना बिल्कुल नहीं है, बस दो मिनट का कॉन्सेप्ट बचा हुआ है, इससे आपको समझ में आ जाएगा। देखिए मैं इसलिए इतनी चीजें बता रहा हूं आपको कि यहां पर आप एक बार क्लियर कर लेंगे ये सारे ऑड और इवन के कारण ये चीज होती है, क्योंकि जब आप टॉर्क पढ़ेंगे तो टॉर्क में भी फॉर्मूला सेम रहता है। टॉर्क पढ़ोगे तो force into displacement into sine theta आता है, और वो जो है टॉर्क आप पढ़ोगे एक वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन वर्क में भी फोर्स डिस्प्लेसमेंट दोनों आता है, लेकिन वो होती है स्केलर क्वांटिटी, वो होती है एक अदिश राशि, वो बन जाता है सदिश राशि। तो इसमें सिर्फ साइन और कॉस का जो है चेंज है। तो साइन देखिए, ये साइन का ग्राफ बनाया है। तो साइन का ग्राफ अगर हम बात करते हैं कि अगर कोई ग्राफ है जिसको ओवरलैप कर दिया जाए, ओवरलैप का मतलब ये आपका जीरो है, यहां पर आपका माइनस नाइन्टी आ जाएगा, ये माइनस वन एट्टी आ जाएगा, ये आपका माइनस टू सेवेंटी आ जाएगा और ये थ्री सिक्सटी आ जाएगा। ये माइनस में है क्योंकि आपने पढ़ा है जीरो, ये वन टू थ्री और उल्टी डायरेक्शन में माइनस वन माइनस टू इस तरीके से होता है। तो अगर आप साइन का ग्राफ देखोगे और साइन का ग्राफ इस तरीके से इसके ऊपर लाओगे, मतलब ये पूरी चीज इसके ऊपर ओवरलैप करो, तो आपको कैसा ग्राफ मिलेगा? आपको ऐसा ग्राफ मिलेगा। ये तो ऑलरेडी है, जब ये इस तरफ आएगा तो ये इस तरफ आने के कारण कुछ इस तरीके से बनेगा। ये जो है ये आपका कैसा है, एसिमेट्रिकल है। मतलब कि अगर कोई फंक्शन ऐसा ऑड कहलाता है, साइन कैसा फंक्शन है, ऑड है। यहां पर ध्यान रखिए कि साइन कैसा फंक्शन है, ऑड है, इवन नहीं है। कब इवन नहीं होता है कि अगर कोई भी किसी चीज का पॉजिटिव कोऑर्डिनेट नेगेटिव कोऑर्डिनेट के ऊपर आएगा और वो दोनों ही दिखे, मतलब ये लाइन भी आपको दिखे और ये लाइन भी दिखे, तो वो कैसा फंक्शन होगा, ऑड फंक्शन होगा। तीसरा एग्जाम्पल इसमें और मैं बता देता हूं। अभी आपको मैंने पढ़ाया था कॉस का फंक्शन। अब कॉस का ग्राफ अगर आप देखेंगे तो कॉस के ग्राफ को इसके ऊपर ओवरलैप करा दीजिए, तो कॉस का फंक्शन कुछ इस तरीके से ही दिखेगा। यहां पर अगर देखें तो कॉस आपका ये जो है ये इसके ऊपर ओवरलैप कर जाएगा, तो मतलब ये कैसा होगा, सिमेट्रिकल होगा, मतलब इसके ऊपर ओवरलैप कर जाएगा, इसी के ऊपर इसकी परत आ जाएगी। कोई अलग से आपको जैसे यहां दिख रहा है ऐसा नहीं दिखेगा, यहां का जो ग्राफ है आपका वो यूं ही बनेगा। तो ये वाला जो है जब उठकर इस पर आएगा तो वो पूरा का पूरा यहीं पर ओवरलैप कर जाएगा। और अगर कोई फंक्शन इस तरीके से होता है तो उसको ऑड नहीं बोलते, उसको बोलते हैं इवन। तो कॉस कैसा है आपका, इवन फंक्शन है। लेकिन अगर कोई चीज ओवरलैप नहीं करती है तो उसको क्या कह देते हैं, ऑड कह देते हैं। तो ये जो कॉस है आपका वो कैसा फंक्शन है, इवन है। यहां से भी प्रूफ हो रहा है, माइनस को प्लस कर दे रहा है। इसके अलावा अगर ओवरलैप कर जाए तो भी इवन होगा। तीसरी चीज और याद रखिए, कोई भी चीज अगर ओरिजिन से जीरो जीरो से पास होती है तो जीरो जीरो से पास होने पर वो हमेशा क्या होगी, ऑड होगी। अब यहां पर देखिए तो ये कहीं पर भी ओरिजिन से पास नहीं हो रहा है, तो जो भी चीज ओरिजिन से पास नहीं होती है वो कैसी होती है, वो होती है आपकी इवन। अब इतनी सारी चीजें क्यों याद रखें हम, तो भाई आप मत याद रखिए, यहां पर मैंने बस समझाने के लिए चीज बताई है कि क्यों आपका कॉस जो है इस जगह पर आपका स्केलर क्वांटिटी बना रहा है, क्यों एक अदिश राशि बता रहा है, वो इसी कारण मैंने आपको यहां पर इतनी चीजें एक्सप्लेन करी हैं। तो इतनी चीजें आपको आ रही होंगी कि भाई आपका जो वर्क है वो force into displacement into cos theta है, और कॉस थीटा होने के कारण ये कैसी राशि है, तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है, ये आपका एक स्केलर क्वांटिटी हो जाती है।
एक आपकी अदिश राशि हो जाती है। तो इतनी बात आपको समझने आई होगी कि यहाँ पर हमने जो बात करी है कि भाई इसकी यूनिट क्या है, जूल्स होती है। जूल्स होने के साथ साथ इसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो हमने बात करी तो आपको ये पता चल गया ये स्केलर क्वांटिटी होती है। अब इसके बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि इसमें कुछ एग्जाम्पल है कि भाई अगर कूली सामान लेकर जा रहा है तो कूली सामान जो लेकर जाता है उसके द्वारा कितना काम किया गया है। तो वहाँ पर बताया जाता है कि physics के हिसाब से अगर देखा जाए तो वर्क में क्या आ जाएगा, फोर्स आएगा, डिस्प्लेसमेंट भी आएगा और साथ-साथ आएगा आपका कॉस थीटा। ये किसके इक्वल होगा, work done के इक्वल होगा। तो देखा जाए तो कूली ने ये जो है फोर्स अप्लाई किया है इसको अपवर्ड डायरेक्शन में, और फोर्स अपवर्ड लेने के बाद उसने सर पे रखा हुआ है, और फिर इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो सर से थोड़ी हो रहा है बार बार, तो उसका जो डिस्प्लेसमेंट होता है वह वहाँ पर जीरो हो जाता है। या अगर ये कूली मूव भी कर रहा है, आप बोलें कि वो मूव कर रहा है तो कुछ डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो कॉस थीटा है, कॉस ऊपर जा रहा है, मतलब क्या हो रहा है, ये आपका अगर हम जीरो कंसिडर करें तो ये कितना हो जाएगा 90, ये हो जाएगा आपका कितना 180, ये ऊपर हो जाएगा 270 और ये वापस से हो जाएगा 360। तो मुझे आप बताओ कि कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है, तो अभी आपने देखी कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है। तो एक कूली कितना भी सामान अपने सर के ऊपर लेकर चले उसके द्वारा काम किया गया कितना होगा, जीरो ही होगा। तो घबराने की जरूरत नहीं है। आज हमने कॉस का थोड़ा सा फंक्शन था उसको हमने देखा है, उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा। तो इनको हम लोग बहुत सारी चीजें और भी हैं कि क्या होते हैं, ये सारे फंक्शंस मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूंगा। तो इसमें जो है जरूर नेक्स्ट पार्ट भी इसका देखिएगा। तो आज की जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो मैंने यहाँ पे डिस्कस करी है, कैसे मेन्स में क्वेश्चन आते हैं उनको भी मैं थोड़ा सा बताऊंगा। आज के कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आप ट्राई करने की कोशिश करिएगा, नहीं बनेंगे तो कल हम इनको कंप्लीट करेंगे। पहला क्वेश्चन है work done is measured by force into displacement, mass into velocity, force into energy, none of this. किए गए कार्य को मापा जाता है बल दूरी से, द्रव्यमान वेग से, बल गुणा ऊर्जा से, या इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन तो बनना चाहिए क्योंकि इतना तो मैंने आज पढ़ाया है। इसके बाद how much time will be required to perform 520 joule of work at the rate of 20 watt, इसको भी समझेंगे। ये क्वेश्चन अभी आपको थोड़ा सा नहीं बनेगा लेकिन इसको आगे वाले टाइम में आप कर लेंगे। इसके बाद 1 joule work is said to be done when, एक जूल कार्य को तब कहा जाता है, तो ये भी क्वेश्चन जो है आपको बन सकता है, तो इसको भी एक बार ट्राई करिएगा जरूर। नहीं आएगा तो नेक्स्ट क्लास में बहुत अच्छे से इसको डिस्कस करने वाला हूं मैं। In case of negative work, ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्लास में ही रखते हैं इस क्वेश्चन को। इसके अलावा the work done on an object does not depend upon, किस पर डिपेंड नहीं करता है, किस वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर नहीं करता है, विस्थापन पर, बल लागू पर, बल और विस्थापन के बीच के कोण पर, और initial velocity of the object, वस्तु के प्रारंभिक वेग पर। तो ये क्वेश्चन भी आई थिंक आपको बन जाएगा अभी जितनी चीजें पढ़ी हैं। तो होप कुछ चीजें आपको समझने आई होंगी आज के लेक्चर में। थोड़ा सा एक क्रिटिकल पार्ट था, वैसे तो क्रिटिकल मैं नहीं बोलूंगा, आप लोगों ने ये चीज़ें पढ़ी हुई थी लेकिन बहुत टाइम से अगर छूटी हुई हैं तो उनको रिवाइज ज़रूर करिएगा, इसलिए मैंने सारी चीज़ों को जोड़कर बताया आपको। तो होप थोड़ी सी चीज़ें आपकी क्लियर कर पाया हूँ मैं। इसके अलावा जो है कोई भी तरह का डाउट है तो वो मुझसे आप इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे पूछ सकते हैं, मेल कर सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं। कोई भी तरह की और भी इंक्वायरी हो या आपके कोई भी तरह के फीडबैक्स हो तो कमेंट सेक्शन में हमको ज़रूर दीजिएगा। तो होप यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Study iq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।